स्वागत है आप सभी का Tricks Expert पे। मैं गौरव कुमार इस वीडियो में आप लोगों को YouTube पे जब वीडियो अपलोड कर लेते हैं YouTube चैनल पे अपने, उसके बाद उस वीडियो में आप क्या क्या चीज़ें एडिट कर सकते हैं उस पर बात करूँगा। जैसे कि मान लीजिए आपने वीडियो अपलोड किया, आपको बाद में लग रहा हो टाइटल में कुछ चेंजेस करने चाहिए, टाइटल नहीं होना चाहिए, जो डिस्क्रिप्शन लिखा है वो सही नहीं है, उसमें बदलाव करनी चाहिए, या फिर जो टैग आपने यूज़ किया उसको आप ठीक करना चाह रहे हो, या फिर आपका जो वीडियो होगा उस वीडियो में कुछ ऑडियो सही नहीं होगा, या फिर ऑडियो कॉपीराइटेड हो, या फिर ऑडियो क्वालिटी सही नहीं हो, या वीडियो में कुछ पार्ट्स या फिर वीडियो के कुछ कंटेंट सही नहीं हो, वो कॉपीराइटेड हो, या फिर वो आपको गलत लग रहा हो उसे हटाना चाह रहे हो, तो उसके लिए आपको वीडियो डिलीट नहीं करना होगा, बल्कि ऑप्शन देता है यूट्यूब आपको वीडियो को एडिट करने का, स्प्लिट करने का, ट्रिम करने का और उसको फिर से सही तरीके से सबको दिखाने का। क्योंकि जब आप उसे एडिट कर लेंगे तो कुछ समय लेता है, तीन से चार घंटे का टाइम लेगा। उसके बाद आपका वीडियो नए तरीके से सबके सामने वही लिंक पे जितना व्यू होगा उसी के साथ आपको दिखेगा। सबसे पहले उसके लिए करना आपको क्या रहता है, यूट्यूब पे लॉगिन करें अपने जीमेल आईडी और पासवर्ड से, जो कि आपका अकाउंट है। उसके बाद लॉगिन करने के बाद आपको क्या करना है, जैसे मान बता रहा हूँ, फॉर एग्जांपल आपने यूट्यूब पे लॉगिन किया, यूट्यूब पे लॉगिन करने के बाद होम पेज आपको आता है। होम पेज जैसे आपको ये देखिए मेरा आ गया यहाँ पे। अब इस होम पेज पे राइट साइड पे अधर आना है, यहाँ पे आपका जो अपना यूट्यूब का चैनल का जो लोगो या फिर जो आपका यूट्यूब अकाउंट होगा उस पर क्लिक करना है, एक क्लिक करना है। उसके बाद क्रिएटर स्टूडियो का ऑप्शन देगा। ये जो इंटरफेस आपको दिख रहा है ये पुराने यूट्यूब के इंटरफेस पे दिख रहा है। अभी नया वाला जो ये इंटरफेस आया उसमें इस तरह का नहीं आएगा, इसमें थोड़ा सा लंबा टाइप में आएगा। तो वहाँ पर भी क्रिएटर स्टूडियो लिखा रहेगा, उस पर क्लिक करेंगे। जैसे क्रिएटर स्टूडियो पर क्लिक करेंगे ये आपको आपके यूट्यूब चैनल के क्रिएटर मतलब यानी कि उस डैशबोर्ड पर लेके जाएगा जहां से आप अपने पूरे यूट्यूब चैनल को ऑब्जर्व करते हैं, वहां से एनालिटिक्स देखते हैं, कमेंट्स देखते हैं, लाइव स्ट्रीमिंग देखते हैं, आपके कितने सब्सक्राइबर्स हुए हैं, कितना आपका अर्निंग हुआ है, ये तमाम सारी चीज़ें क्रिएटर स्टूडियो में आपको देखने को मिलता है। यहाँ पे आने के बाद ये डैशबोर्ड है, उसके बाद वीडियो मैनेजर है, आपको इस पर क्लिक करना है। डैशबोर्ड से भी आप चीज़ें कर सकते हैं, लेकिन वीडियो मैनेजर पर चलेंगे, यहाँ से आप दो चीज़ें देख सकते हैं आसानी से पुराने वाले में। एक तो आपका जो मोनेटाइज्ड है अर्निंग के लिए वो ग्रीन है कि नहीं या येलो हो गया, और दूसरा कितना कितना व्यू हुआ, और तीसरा क्या उसमें लाइक्स है और क्या डिसलाइक्स है। ठीक है, ये आपका वीडियो लिस्ट आ गया। इस वीडियो लिस्ट में आपको करना अब ये है कि जो एडिट का ऑप्शन दिख रहा है, एडिट के ऑप्शन में आपको आना है। एडिट के ऑप्शन में आपको आने के बाद फिर कई चीज़ें आपसे ऑप्शन देता है यूट्यूब आपको, आपको उसको देखना है। ठीक है, जैसे मैंने एडिट पे क्लिक किया, देखिए ये पैनल आया सामने। इस पैनल पे आपको दिख रहा होगा इन्फो एंड सेटिंग्स।
तो यहाँ पे है इन्फो एंड सेटिंग्स, उसके बाद है enhancement, audio, end screen annotations, card and subtitles. ये ऑप्शंस में होता है क्या, इन्फो एंड सेटिंग्स में आप यहाँ से टाइटल को, डिस्क्रिप्शन को और टैग को एडिट कर सकते हैं किसी भी टाइम, कभी भी वीडियो अपलोड होने के बाद, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे ऑप्शन आता है पब्लिक का, अनलिस्ट का, प्राइवेट का। जैसे मान लीजिए आप चाह रहे हैं कि वीडियो कोई अब ना देखे तो उसे पब्लिक का प्राइवेट कर सकते हैं पब्लिक से, तो वो वीडियो सिर्फ आपको दिखेगा, आपके आईडी पे होगा, लेकिन उसे कोई भी कहीं से भी नहीं देख पाएगा। अनलिस्टेड में क्या होता है, ये बड़ा ही अच्छा इंटरेस्टिंग feature है। इसमें आप जब कर देंगे तो आप जिसको लिंक देंगे इस वीडियो का वो देख पाएगा। आपके चैनल पे जब कोई आएगा तो वो इस वीडियो को खोजेगा तो उसे नहीं मिलेगा। फॉर एग्जांपल मान लीजिए मैंने किसी को अनलिस्ट किया है और उसका लिंक मैंने आपको दिया है, तो सिर्फ वीडियो आप ही देख पाएंगे या फिर आप जो लिंक किसी और को देंगे वो देख पाएगा और कोई भी लोग मेरे चैनल पे आके उस वीडियो को नहीं देख पाएगा। तो ये तीन ऑप्शन यहाँ पे है। उसके बाद प्लेलिस्ट है, अगर आप प्लेलिस्ट बनाते हैं तो उस प्लेलिस्ट में से यहाँ ऐड कर सकते हैं कभी भी वीडियो अपलोड होने के बाद भी और वीडियो अपलोड होने के टाइम पे भी। तो ये ऑप्शन यहाँ पे आपको मिलता है इन्फो एंड सेटिंग्स में। उसके बाद जो अगला ऑप्शन है वो ये है इन्हांसमेंट। ये एक अलग ही feature है और इस feature में थोड़ी सी सावधानी बरतनी चाहिए। इसमें काफ़ी ज़्यादा टेक्निकल चीज़ें बताई गई है यूट्यूब की तरफ से और उस चीज़ को एडिट किया जाता है। इसमें करना क्या रहता है कि सबसे पहले आपके वीडियो की क्वालिटी अगर चेंज करनी हो, थोड़ा बहुत कॉन्ट्रास्ट लाना हो, ब्राइटनेस बढ़ाना हो, सेचुरेशन बढ़ाना हो या फिर colour temperature up and down करना हो, तो वो आप कर सकते हैं यहाँ से। ये रहा ऑटो फिक्स कर सकते हैं, स्टेबलाइज कर सकते हैं अपने वीडियो को। और जो मेन ऑप्शन यहाँ पे है कि मान लीजिए आपके वीडियो में कुछ खराबी है या फिर वीडियो में कुछ ऐसा कंटेंट है जो कॉपीराइटेड बता रहा है यूट्यूब, उसको डिलीट करना हो या उसके चलते आप चाह रहे हो पूरा वीडियो डिलीट करें, या फिर कुछ ऐसा कंटेंट हो यूट्यूब आपका वीडियो में जो आप चाह रहे हैं कि ना रहे, वो गलती से आपने बोल दिया हो वीडियो बनाने टाइम, तो वहाँ पे यहाँ पे ऑप्शन है ट्रिम का, इस पर क्लिक करना है आपको और यहाँ से आप एक स्लॉट में वीडियो को अंदर के कंटेंट को काट सकते हैं। जैसे कि देखिए यहाँ पे ट्रिम पे मैंने क्लिक किया, ये नीचे एक पैनल आ गया है। इस पैनल में अब मान लीजिए कि मेरा एक सेकंड से लेके छः सेकंड तक जो कंटेंट मैंने इस वीडियो में दिया वो मुझे नहीं चाहिए, ठीक है। तो यहाँ एक पर आ गया है, यहाँ एक आ गया एक सेकंड। अब यहाँ स्प्लिट का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करेंगे, उसके बाद वीडियो को प्ले करेंगे और फिर जहाँ तक हमें नहीं चाहिए वीडियो वहाँ तक ये वीडियो चलाकर पाउज करके फिर वहाँ पर से स्प्लिट करेंगे। उसके बाद इस पर क्रॉस पे क्लिक करना है। इस पर थोड़ा ध्यान रखिएगा क्योंकि अगर आगे पीछे आप करते हैं तो आपका जो मेन पार्ट है वो भी डिलीट हो सकता है। तो आप टाइमिंग देख लेंगे एग्जैक्ट, तो मैंने एक से लेकर सात सेकंड तक का लिया है और इस पर क्लिक करेंगे, ये देखिए गायब हो गया। तो ये आप इस तरह से वीडियो के अंदर की चीज़ों को भी डिलीट कर सकते हैं कभी भी बाद में। उसके बाद आपको डन पे क्लिक करना है, मैं डन पे क्लिक नहीं करूँगा। उसके बाद डन पे क्लिक करके यहाँ पे सेव का ऑप्शन आएगा, सेव करना है। सेव करने के बाद आपका जो वीडियो है, वीडियो जो आपको दिखेगा वीडियो मैनेजर में, उसमें लिखा यह जाएगा कि वीडियो चेंज इन प्रोसेस। उसके बाद तीन से चार घंटे के बाद आपका जो वीडियो अब दिखेगा आपको, जो भी कोई लिंक पे क्लिक करके देखेगा या फिर जहाँ से भी देखेगा, उसे वो जो आपने डिलीट कर देंगे यहाँ से स्लॉट को, वो नहीं दिखेगा वीडियो में। तो इस तरह से आप वीडियो के अंदर कुछ भी चीज़ों को कभी भी डिलीट कर सकते हैं अगर आपको ऐसा कुछ लगता है कि कॉपीराइटेड है या फिर आपको लगता है कि ये नहीं होना चाहिए। अब बात करता हूँ मैं ऑडियो की ओर कि मान लीजिए आपके वीडियो में आपने कुछ ऐसा ऑडियो डाला है जो बाद में ज़्यादा व्यू आने के बाद कॉपीराइट क्लेम हो जा रहा है, तो उसको भी आप डिलीट कर सकते हैं, उस वीडियो में उस ऑडियो को चेंज कर सकते हैं। ये भी थोड़ी टेक्निकल चीज़ें हैं, जैसे कि यहाँ पे देखिए मैंने इसमें कुछ ऑडियो यूज़ नहीं किया है, कोई म्यूजिक यूज़ नहीं किया है, इसमें मेरा वॉइस है तो इसमें कोई ऑडियो यहाँ दिखा नहीं रहा है। फिर भी अगर मैं चाहूँ तो यहाँ पे ऑडियो ऐड कर सकता हूँ। जैसे कि ये सारे ऑडियोज़ देखिए यूट्यूब प्रोवाइड कर रहे हैं और ये कॉपीराइट फ्री है। ऐड टू वीडियो में जैसे क्लिक कर दूंगा तो ये जो ऑडियो है मेरे वीडियो में आ जाएगा और जो साउंड है, वॉल्यूम जो है ऑडियो का, वो भी आप कम बेसी कर सकते हैं, ज़्यादा कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए कि यहाँ पे मैं कुछ बोल रहा हूँ और चाह रहा हूँ पीछे कोई बैकग्राउंड म्यूजिक बजे, तो यहाँ से आप बाद में उसे कर सकते हैं, या फिर कोई म्यूजिक आप डाले हुए उस म्यूजिक को ही चेंज करना है पूरा, तो भी यहाँ से कर सकते हैं अपने पुराने ऑडियो को रिमूव करके, ठीक है। उसके बाद एंड स्क्रीन एंड एनोटेशन है, ये प्रमोशन के लिए होता है बेसिकली आपके यूट्यूब के वीडियोस को प्रमोट करने के लिए। जब आपका वीडियो चलता है तो आप देखते होंगे ऊपर में इधर राइट साइड पे एक्सक्लेमेशन मार्क आता है, तो वहाँ पे चीज़ें कैसे आती है, वहाँ पे वीडियोस का लिंक कैसे आता है, वो यहीं से होता है। तो उसके लिए करना क्या होता है वो मैं बता दूँ आपको। ये जो एंड स्क्रीन एंड एनोटेशन है, इस ये जब लास्ट में वीडियो जब आपका ख़त्म होने लगता है तो तीन चार वीडियोस आप देखते होंगे स्क्रीन पे आ जाता होगा, वो ये चीज़ है। तो यहाँ पे जैसे देखिए अब एनोटेशन डालने के लिए यहाँ पे दिखा रहा है ऐड एलिमेंट, इस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद ऑप्शन आपको दे रहा है video playlist, subscribe channel link. Basically लोग इस पर क्लिक करते हैं क्योंकि यहाँ से आप वीडियो को डायरेक्टली ले सकते हैं। तीन ऑप्शन मिलेगा, most recently upload, best for viewer और चूज वीडियो। आप खुद से चूज कर सकते हैं, जो भी वीडियो चाहे यहाँ पर लगा सकते हैं। डबल क्लिक करना है, उसके बाद आप देखेंगे यहाँ पे वीडियो आ गया होगा। तो ये वीडियो देखिए, जब मेरा कोई यहाँ पर से वीडियो देखेगा तो एक मिनट छत्तीस सेकंड जब वीडियो हो जाएगा तो ये आना शुरू हो जाएगा। आप इसे घटा बढ़ा भी सकते हैं, टाइमिंग आप चाहते हो कि या और पहले आ जाए तो पहले आ जाएगा और बाद में जाए तो बाद में आ सकता है। ये देखिए अब एक मिनट पैंतालीस सेकंड पे ये वीडियो का ऑप्शन, ये जो लिंक मैंने दिया है ये आएगा, ठीक है। आप बेसिकली चार नॉर्मली स्टैंडर्ड तरीके से अगर करेंगे तो चार वीडियो लिंक को यहाँ पे अपने वीडियो, एक वीडियो पे दिखा सकते हैं। उसके लिए क्या ऑप्शन है, मैंने ये दूसरा किया, देखिए रेड वाला आ गया तो इसको नीचे करेंगे, फिर आपको तीसरा करना है। इसी तरह से आपको चार आप कर सकते हैं। ये अलग-अलग तरीके से अलग-अलग लेआउट में कर सकते हैं। आपको यूट्यूब ऑप्शन देता है, इसमें आप चाहें तो अपने बीच में अपने चैनल का भी लोगो लगा सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे आपको दे रहा है चैनल, यहाँ पे जो चैनल का आपका नाम है वो यूज़र नेम लिख दीजिए, या फिर जो आपका सिंपली कॉपी कर लीजिए अपने लिंक को, जो चैनल का लिंक है, और यहाँ पर से क्रिएट एलिमेंट कर दीजिए। तो यहाँ पे बीच में चैनल का लोगो भी आ जाएगा। तो इस तरह से आपके यहाँ पे चार तरह से एक वीडियो यहाँ पे दिख सकते हैं, जो कि प्रमोशंस के लिए अच्छा होता है। जिससे मान लीजिए कोई आपके चैनल पे वीडियो देख रहा है तो ये चार वीडियो देखता है, इसमें से कोई आपको अच्छा लग गया तो उस पर भी क्लिक करेगा तो एक व्यू भी बनता है और साथ ही आपके चैनल को पॉपुलैरिटी बढ़ती है। तो इसे मैं सेव कर दे रहा हूँ। उसके बाद एक कार्ड का ऑप्शन मैं आपको लेकर चलता हूँ। कार्ड वाले में होता ये है कि साइड में एक्सक्लेमेशन मार्क जो मैंने अभी बताया था वो यहाँ से होता है। कार्ड में भी आप चार से पाँच कार्ड लगा सकते हैं, इसमें पोल्स भी लगा सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए video channel poll link. Poll में ये होता है कि आप पूछ रहे हैं अपने व्यूअर्स से कि आपको वीडियो अच्छा लगा कि नहीं, आगे भी आप इस तरह का वीडियोस चाहते हैं कि नहीं, तो वो इस तरह का ऑप्शन दे सकते हैं, येस और नो में वो जवाब देंगे। इस पर भी एक सिंपली ऐड कार्ड पे क्लिक करना है, डबल क्लिक करना है, जो वीडियो आपको चाहिए, उसके बाद सेव कर देना है। हर चीज़ करने के बाद ध्यान रखें कि ये ऑटोमेटिकली सेव हो जा रहा है, यहाँ सेव करने की जरूरत नहीं है। अगर सबटाइटल एंड सीसी कम, तो इसमें क्या होता है बेसिकली कि आपके अगर वीडियो की लैंग्वेज जो है वो हिंदी है, तो अगर आप चाह रहे हैं कि इंग्लिश के भी जो व्यूअर्स है उसको भी आप कैप्चर करें, तो इसमें आप आकर सबटाइटल्स को ऐड कर सकते हैं। ये आपके लिए मतलब थोड़ा सा अगर आपको ट्रांसलेट बेहतर कर पाते हो तो भी आप कर पाएंगे, क्योंकि ये टफ है थोड़ा सा, क्योंकि आप जो चीज़ें कहेंगे वो चीज़ें आपको इंग्लिश में लिखनी होगी। यहाँ पे वर्ड बाय वर्ड या स्टेप बाय स्टेप, हर सेंटेंस बाय सेंटेंस। यहाँ पे चाहे तो आप अपलोड कर सकते हैं फाइल भी, वो ऑटोमेटिकली ट्रांसक्रिप्ट कर लेगा गूगल। हालांकि इसमें थोड़ी सी प्रॉब्लम्स आती है, आप चाहें तो डायरेक्ट न्यू सबटाइटल यहाँ से बना सकते हैं। इस पर क्लिक करके आपको रोक रोक के पाउज कर करके, जैसे आपने बोला नमस्कार दोस्तों, तो उसको आप यहाँ पर लिखना पड़ेगा इंग्लिश हिंदी में जो भी चाहें, ऑटोमेटिकली दिखता होगा कहीं के वीडियो में नीचे में लिखा हुआ आता है जो भी वो बोलता है, तो यहीं से ऑप्शन आता है सबटाइटल एंड सीसी में। ये काफ़ी बेहतर होता है एक तरह से ग्लोबली अपने वीडियो को पॉपुलर करने के लिए, क्योंकि आप किसी एक लोकल लैंग्वेज में ही अपने वीडियो को बनाएंगे, अगर इंग्लिश में बनाएंगे तो हिंदी व्यूअर छूट जाएगा। तो इससे क्या होता है कि आप किसी भी लैंग्वेज में आप बोलिए, लेकिन यहाँ सबटाइटल अगर इंग्लिश में दे देंगे तो कोई भी आपका जो व्यूअर है वो छूटेगा नहीं आपसे। तो ये ऑप्शंस आपको यूट्यूब पे वीडियो अपलोड करने के बाद गूगल प्रोवाइड करता है। एनी टाइम आप जब चाहें तब इन चीज़ों में बदलाव ला सकते हैं, चाहे वो टाइटल हो या फिर वीडियो के अंदर का कंटेंट हो, ऑडियो हो या फिर टैग हो, डिस्क्रिप्शन हो या फिर एंड स्क्रीन एंड एनोटेशंस हो, कार्ड हो, और भी वीडियो का लैंग्वेज हो या फिर वीडियो की कैटेगरी हो, ये सबको आप बदल सकते हैं एनी टाइम। एक और मज़ेदार बात है, मान लीजिए कि आप चाह रहे हैं कि यूट्यूब के आपके वीडियो पे मोनेटाइजेशन मतलब ऐड ना आए किसी एक वीडियो पे, पर्टिकुलर वीडियो पे, वो भी आप यहाँ से चेंजेस कर सकते हैं। करना ये है कि इन्फो एंड सेटिंग्स में जाना है, उसके बाद ये बेसिक इन्फॉर्मेशन का जो है कॉलम दिख रहा है, ये तभी मतलब इसके बगल में देखिए ट्रांसलेशन है, ऑटोमेटिक ट्रांसलेशन अगर चाह रहे हैं तो यहाँ पे आप ओरिजिनल लैंग्वेज वीडियो का क्या वो दे दीजिए और ट्रांसलेट किसमें चाह रहे हैं यो दे दीजिए, ठीक है। उसके बाद है मोनेटाइजेशन, इसमें देखिए ऑप्शंस कई सारे आपको मिलते हैं। एक और इंटरेस्टिंग फैक्ट्स है, ट्रिक है, अगर आपका वीडियो टेन मिनट्स के ऊपर का है तो फिर आप अपने वीडियो के अंदर कई बार देखते हो कई सारे एड्स आते हैं, आप अदर वीडियो देखते होंगे तो वो कैसे होता है वो मैं बता दे रहा हूँ, ऑटोमेटिकली नहीं होता है। तो आपको वीडियो अपलोड करने के बाद यहाँ मोनेटाइजेशन के ऑप्शन में आना है, यहाँ पर आने के बाद ये तो नॉर्मली हर वीडियो पे मिलेगा, डिस्प्ले एड्स, ओवरले एड्स और स्पॉन्सर्ड कार्ड्स, स्किबल वीडियोस। लेकिन इसके नीचे अगर 10 मिनट के ऊपर का वीडियो रहेगा तो एक और ऑप्शन आ जाएगा कि आप अपने वीडियो में कहाँ कहाँ वीडियो दिखा, ऐड दिखाना चाहते हैं। जैसे मैं आपको 10 मिनट्स के ऊपर का कोई वीडियो दिखाता हूँ तो बेहतर समझ में आएगा। तो चलिए मैं आपको ये वीडियो ओपन कर रहा हूँ। इस वीडियो की जो टाइमिंग है, ड्यूरेशन है, वो ten minutes and forty five minutes seconds है। तो इसमें आपको वो चीज़ मैं दिखा सकूँगा और मैं उसे लगा भी सकूँगा। इसको ओपन कर लीजिएगा। ओपन करने के बाद आपको मोनेटाइजेशन पे आना है। मोनेटाइजेशन पे आने के बाद आप देखिए यहाँ पे एक ऑप्शन बढ़ गया होगा। इससे पहले जो मैंने वीडियो दिखाया था उस पर ये ऑप्शन नहीं था, क्योंकि ये जो ऑप्शन है वो टेन मिनट के प्लस वीडियो पे ही आता है, ठीक है। यहाँ से मोनेटाइजेशन आप ऑफ या ऑन कभी भी कर सकते हैं। और यहाँ से अब चलिए मैं आपको ऐड लगाना सिखाता हूँ कि अंदर वीडियो के अंदर तीन चार ऐड आप कैसे लगाते हैं। सबसे पहले ध्यान ये दीजिएगा कि एक अच्छा खासा गैप हो आपके कई एड्स पर, लगातार कई ज़्यादा ऐड ना लगाएँ क्योंकि वो कॉपीराइट और कम्युनिटी गाइडलाइन दोनों के खिलाफ है। यूट्यूब का जो प्राइवेसी पॉलिसी है उसके खिलाफ है, ठीक है। तो मैं पहला ऐड लगाता हूँ एक मिनट पे नहीं, मैं पहला ऐड लगाता हूँ दो मिनट चवालीस सेकंड पे, इंसर्ट ऐड पे क्लिक करें, ओके। फिर जो दूसरा ऐड है ऑटोमेटिकली यहाँ पे मैं लगाता हूँ फाइव फिफ्टी वन पे, ठीक है। और जो तीसरा ऐड है वो मैं लगा रहा हूँ nine minutes and two seconds पे। और उसके बाद आपको क्या करना है, सेव पे क्लिक करना है, सेव चेंजेस। ये करना कंपलसरी है आपको। सेव चेंजेस क्लिक करने के बाद ये आपका जो ऐड लग गया है। अब जब भी कोई आपका इस वीडियो को देखेगा तो जब भी पूरा वो वीडियो देखेगा तो आपको इस इस टाइमिंग पे वहाँ पे आप देखते होंगे कई वीडियोस पे येलो कलर का जो नीचे स्लॉट रहता है ड्यूरेशन का, वहाँ पे येलो कलर का डॉट डॉट रहता है। तो आपके भी इस वीडियोस पे येलो कलर का डॉट रहेगा और यहाँ से जैसे वीडियो क्रॉस करेगा वहाँ पे ऐड कंपलसरी चलेगा। बस यहाँ पे शर्त यही है कि जब भी वीडियो आप देखते हैं तो वो थोड़ा सा प्लेटफॉर्म सही होना चाहिए, इंटरनेट स्पीड सही होना चाहिए, तभी एड्स आते हैं, नहीं तो फिर ऐड कभी नहीं आता है। तो वो आपके लिए कोई मसला नहीं है, वो मैंने एक बताया तरीका, एक प्रॉब्लम बताया। तो इस तरह से आप एड्स को भी चेंजेस ला सकते हैं। और एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि एक और ऑप्शन आता है, चलिए मैं फिर से आपको लेके चलता हूँ। ये सभी जो ऑप्शंस है ये हिडन होते हैं और इसके बारे में ज़्यादातर यूट्यूबर्स नहीं जानते हैं। और दूसरी बात, इसकी ज़रूरत भी नहीं पड़ती है और लोग इतना डीप में जाते भी नहीं है, क्योंकि इसकी मतलब एक जब एडवांस लेवल पे आप आ जाते हैं तो इन चीज़ों को आप यूज़ करते हैं, तो आप अगर चाहें तो स्टार्टिंग से ही इन चीज़ों पे ध्यान दे सकते हैं, जिससे कि अपने चैनल को आप बेहतर कर सकेंगे। एडिट पे आने के बाद एडवांस सेटिंग पे आइए। यहाँ पे आने के बाद छेड़खा छेड़खानी ज़्यादा मत कीजिएगा, जितना पता हो, जितना समझ में आता हो उतना ही कीजिएगा यहाँ पे, नहीं तो आपके वीडियो के साथ साथ आपके चैनल दोनों की बंद होने की संभावना रहेगी। कैटेगरी ये वो है जिसमें आपने वीडियो को अपलोड किया था। आप चाह रहे हैं कि इस कैटेगरी में फिट नहीं आ रहा आपका वीडियो, तो आप इसे चेंज कर सकते हैं, जो भी कैटेगरी में डालना है चेंज कर सकते हैं। ओके, वीडियो लैंग्वेज आप एनी टाइम चेंज कर सकते हैं, कोई इशू नहीं है। कमेंट अगर आप अपने चाह रहे हैं वीडियो पे कि अब मान लीजिए कुछ गॉसिप से आपका वीडियो या फिर कुछ ऐसा वीडियो है जो काफ़ी ज़्यादा लोग उस पर गंदे कमेंट दे रहे हैं, आप चाह रहे हैं कि कमेंट आए ही नहीं, तो अलाउ कमेंट्स को हटा दीजिए, हिडन कर दीजिए। Okay, users can view ratings for this video. अगर आप चाहते हैं कि लोग रेटिंग भी करें तो इसको टिक रहने दीजिए, नहीं चाहते हैं तो हटा दीजिए। ये स्टैंडर्ड यूट्यूब लाइसेंस के तहत है। ओके, आप चाहें तो इसे क्रिएटिव कॉमन के तहत डाल सकते हैं। अब ये दो लाइसेंस क्या होता है ये जान लीजिए। जैसे कि आपकी कोई क्रिएटिविटी है, आपने कोई गाना गाया, आपने कोई म्यूज़िक बनाया, या फिर आपने कुछ ऐसा चीज़ बनाया या जो चाह रहे हैं कि ऑल ओवर वर्ल्ड में कोई भी कहीं से यूज़ करे, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, कॉपीराइट कोई इशू मैं नहीं, कोई क्लेम नहीं करने वाला हूँ, तो आप उस केस में क्रिएटिव कॉमन्स, इसको सीसी भी कहते हैं, इसके तहत अपलोड कीजिए। इससे क्या होगा कि वो वीडियो कोई भी कहीं भी यूज़ करेगा, वो साउंड ऑडियो कोई भी कहीं यूज़ करेगा, उसे क्लेम कभी नहीं आएगा, क्योंकि आपने उसे परमिट दे दी है, आपके तरफ से कोई ऑप्शन दिक्कत नहीं है। शर्त यहाँ यही है कि वो आपका अपना ऑफिशियल, आपका अपना ओरिजिनल होना चाहिए। अब कुमार सानू ने कोई गाना गाया और आप उसको यहाँ से क्रिएटिव कॉमन्स के तहत अपलोड कर रहे हैं तो वो सरासर गलत माना जाएगा, उसके लिए आपको भी आ, क्या कहता है क्लेम होगा और उससे भी क्लेम होगा। ओके, अब आपका ऐड कहाँ चले, जहाँ सिर्फ मोनेटाइज प्रोफाइल पर चले या फिर कहीं भी चले, तो एवरीवेयर कर दीजिए, व्यू आएगा, पॉपुलैरिटी आएगी। हमेशा आपको ऐड के पीछे ही नहीं भागना है, एक आपका वजूद भी होना चाहिए। कैप्शन सर्टिफिकेशन आप इसको छोड़ दीजिए, इसमें ज़्यादा आपको दिमाग मत लगाइएगा। अगर आपके वीडियो में कुछ ऐसा कंटेंट है जो कि कम उम्र के बच्चों के लिए नहीं है, तो फिर आप इनेबल एज रेस्ट्रिक्शन कर दीजिएगा, अदरवाइज़ यूट्यूब अगर उसे पकड़ लेगा तो आपको वो कॉपीराइट क्लेम भी देगा और साथ में एज रेस्ट्रिक्शन का क्लेम भी देगा, तो इसे आप ध्यान रखेंगे। और एक चीज़, अगर आपने अपने वीडियो में कुछ ऐसे चीज़ों को प्रमोट किया है जिसके लिए पैसा लिया है, स्पॉन्सर लिया है, तो आप यहाँ पे जो ऑप्शन दिख रहा है कंटेंट डिक्लेरेशन, इसमें this video contains at paid promotion such as paid product placement, इसको ज़रूर टिक कर दीजिएगा। नहीं तो कोई अगर रिपोर्ट कर रहा है इस चीज़ को कि आपने इस चीज़ को प्रमोट किया है और आपने इस चीज़ का टिक भी नहीं किया, आपने यूट्यूब पर बताया भी नहीं है कि मैंने स्पॉन्सरशिप की है, तो आपको इसके लिए भी हो सकता है आपके चैनल पर स्ट्राइक आ जाए, ठीक है ना। तो रिकॉर्डिंग डेट आपको यहाँ एक मिल रहा होगा, जैसे मान लीजिए आप रिकॉर्डिंग डेट भी जानना चाहते हो तो आज का जब भी रिकॉर्ड आपको हुआ होगा, आपके डेटाबेस मैनेजमेंट के लिए इसको आप कर सकते हैं। और यहाँ पे कम्युनिटी एट्रीब्यूट्स है, आप चाह रहे हैं कि जो व्यूअर है वो और अपने हिसाब से सबटाइटल दे दे, तो उसको आप टिक कर दीजिए, तो वो सबटाइटल कभी भी ऐड कर सकते हैं आपके वीडियो में अपने अनुसार। तो ये चीज़ें आप इतना चीज़ें कर सकते हैं। अब हर चीज़ करने के बाद सेव चेंजेस ज़रूर कर लें। ओके, तो सेव चेंजेस कर लेंगे तो आपकी जो चीज़ें हैं, जो आपने बदलाव किया है, वो बदलाव इफेक्टिवली अप्लाई हो जाएगा आपके वीडियो पे, आपके चैनल पे, और वो क्लिक करने के बाद यहाँ पर एक ऑप्शन आएगा चेंज इन प्रोग्रेस, यहाँ दूसरा ऑप्शन आएगा ऑल चेंजेस सेव्ड। जैसे ये लिखा हुआ आ गया फिर आप बैक या फिर रिलोड कर सकते हैं, फिर आप सेफ हैं। तो इस तरह से आप वीडियो को अपलोड करने के बाद ये चेंजेस ला सकते हैं अपने वीडियोस में और अपने वीडियो को और बेहतर कर सकते हैं। और भी कई सारी चीज़ें होती हैं क्रिएटर स्टूडियो में, आगे भी मैं बताऊंगा और मैंने कई चीज़ें अभी तक बताई भी अपने अलग वीडियोस में। आप बने रहिए हमारे साथ आगे भी। अभी के लिए हमें दीजिए इजाज़त। कोई भी क्वेरी क्वेश्चन सजेशन हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले ताकि इस तरह के वीडियोस आप मिस ना कर पाएँ। जय हिंद, जय भारत, जय किसान, जय जवान।